साथियों, आज आपके सहयोग से ही वन नेशन GST के बाद बनी व्यवस्थाओं की वजह से अब आपको हर राज्य में अलग-अलग चुंगी नाके का टैक्स नहीं देना होता। ई वे बिल से आपका सामान कितनी आसानी से पूरे देश में जा रहा है। ट्रकों की कतारें कम हो गई हैं। आपको कच्चे पक्के की मजबूरी, यही कारण है कि रजिस्टर्ड व्यापारियों की संख्या GST आने के बाद करीब दो गुनी हो गई है।
All eyes are set on the outcomes of the 50th GST Council meeting, which will be held in New Delhi today. Based on early indications, GST Council meeting might lead to some good news for cinema lovers and those in need of crucial drugs that are imported for cancer and other rare diseases. For those who don't know, GST Council is a constitutional body which makes recommendations on issues related to the implementation of the goods and services tax across India. The 50th GST Council will be chaired by Union Finance Minister Nirmala Sitharaman. There are several issues that will be up for discussion during the council meeting, including taxation, online gaming, defining utility vehicles, enhancing regulations for registration and claiming input tax credit, GST rates applicable on food and beverages sold in multiplexes, exemption of GST on import of food for special medical purposes used in the treatment of rare diseases.
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज की इस वीडियो के साथ हम एक नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसमें हम कंपनी एक्ट, GST और Income Tax के बारे में विस्तार से बात करेंगे। आज की इस वीडियो में हम सबसे पहले बात करेंगे GST को लेकर। नाम तकरीबन सबने सुना होगा, लेकिन इसके बारे में जानते बेहद कम लोग होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे GST क्या है, इसके मीनिंग क्या है और GST को लेकर रूल्स और रेगुलेशन जो बनाई गई हैं उसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है। 1 जुलाई 2017 से भारत में सामान और सेवा यानी goodsandservicetax से रिलेटेड सभी बिजनेसेस या कारोबार पर GST टैक्स लागू हो चुका है। इसके पहले मौजूदा सभी तरह के टैक्सेस को इसी एक टैक्स में कंबाइन कर दिया गया है, जिसमें व्यापारियों की कैटेगरी और टर्नओवर के हिसाब से रजिस्ट्रेशन के लिए अलग-अलग ऑप्शंस अवेलेबल हैं और उसी के हिसाब से अलग-अलग तरीके के रिटर्न दाखिल करने पड़ते हैं, रिटर्न भरने पड़ते हैं। अलग-अलग तरह के सामानों के लिए और सेवाओं पर अलग-अलग दर के GST टैक्स लगता है। और आज भी इस GST में कुछ रूल्स और डेफिनेशंस तो ऐसी हैं जो अभी भी जो सामान्य व्यापारी हैं उनके पल्ले नहीं पड़ती, और इसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है जिसमें मैं GST के बारे में सब कुछ बिल्कुल आसान भाषा में बताऊंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि GST क्या है। GST की फुल फॉर्म है goodsandservicetax यानी माल एवं सेवा कर।
आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जुलाई 2017 से पहले कई तरह के टैक्सेस मौजूद थे, जैसे excise duty, VAT, entry tax, service tax जैसे और भी कई Indirect टैक्सेस थे जिनको हटाकर सरकार ने सिर्फ एक टैक्स GST के नाम से लागू कर दिया है और इस टैक्स को 1 जुलाई 2017 से भारत के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में लागू कर दिया गया है। आप लोगों को शायद नहीं मालूम होगा, लेकिन 1 जुलाई 2017 के पहले देश और राज्यों में कई अलग-अलग तरह के टैक्सेस सिस्टम थे। प्रोडक्शन से लेकर सेल्स तक के बीच में अलग-अलग लेवल्स पर अलग-अलग तरह के कई टैक्स चुकाने पड़ते थे। उदाहरण के लिए फैक्ट्री से जैसे ही माल निकलता था, सबसे पहले उस पर उत्पाद या एक्साइज ड्यूटी चुकानी पड़ती थी। कई सामानों पर अतिरिक्त उत्पाद शुल्क यानी एडिशनल एक्साइज ड्यूटी भी लगती थी। और अगर माल एक राज्य से दूसरे राज्य में ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है, भेजा जा रहा है, तो राज्य में घुसते ही एंट्री टैक्स चुकाना पड़ता था। उसके बाद जगह-जगह पर चुंगी का सिस्टम भी लागू था और माल बेचते समय सेल्स टैक्स या वैट चुकाना पड़ता था और कई मामलों में परचेज टैक्स भी लगता था। कोई सामान अगर विलासिता या लग्जरी की कैटेगरी में आता है तो उस पर लग्जरी टैक्स अलग से चुकाना पड़ता था और अगर वो सामान किसी होटल या रेस्टोरेंट आदि में उपलब्ध करवाया जा रहा हो तो सर्विस टैक्स अलग से देना पड़ता था। इस प्रकार फैक्ट्री से लेकर उपभोक्ता या कंज्यूमर के हाथों में पहुंचने तक किसी सामान या सेवा को कई तरह की ड्यूटीज या टैक्सेस से गुजरना पड़ता था और ऐसे टैक्स के मक्कड़ जाल से कारोबारियों को बचाने के लिए सरकार ने GST बना दिया, जिसमें सभी तरह के कारोबार पर एक ही तरह का टैक्स GST लागू कर दिया। अब बात आती है कि GST लागू करने की जरूरत क्यों पड़ी। अब जो पुराने टैक्स के नियम चले आ रहे थे उनमें वस्तुओं के उत्पादन और सेवाओं पर टैक्स लगाने का अधिकार केंद्र सरकार के पास था, जबकि वस्तुओं की बिक्री पर टैक्स लगाने का अधिकार राज्य सरकारों को दिया गया था। केंद्र और राज्यों ने अपने अपने हिसाब से टैक्स बनाए और कैटेगरी तय कर दी और इसी चक्कर में एक-एक सामान पर कई-कई तरह के टैक्स जो हैं वो लाद दिए गए। कभी-कभी तो टैक्स के ऊपर टैक्स के हालात भी बन गए थे, जिसके कारण छोटे व्यापारियों और कंपनीज के लिए पुराने टैक्स के नियम और कानूनों से निपटना बेहद मुश्किल काम हो गया था। इन सभी खामियों को दूर करने के लिए GST को ऐसे एकीकृत कानून के रूप में लाया गया है ताकि इसे माल और सेवा दोनों पर लागू किया जा सके। उत्पादन से लेकर बिक्री तक एक ही टैक्स हो। प्रोडक्शन और सेल्स का अलग-अलग पेंच खत्म करने के लिए GST का सिर्फ एक आधार तय कर दिया गया और वो आधार है सप्लाई। इसके लिए बाकायदा टैक्स कानूनों में बदलाव किया गया। अब बात आती है कि GST के मेजर फीचर्स क्या हैं, यानी इसकी विशेषताएं क्या है। GST को जब लागू किया गया तो सरकार ने टैगलाइन दी थी कि एक देश एक टैक्स।
जिसके तहत एक्साइज, वैट और एंट्री टैक्स जैसे टैक्सेस खत्म करके एक टैक्स लागू कर दिया गया। किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस पर पूरे देश में एक टैक्स दर लागू की गई, जिसके कारण अब एक प्रोडक्ट पर केवल एक ही बार टैक्स लगता है। एक टैक्स होने के कारण रिटर्न भी एक ही हो गई और सरकार का खर्च घट गया, क्योंकि एक टैक्स होने के कारण अब बहुत बड़ी सरकारी मशीनरी की जरूरत नहीं पड़ती। अब टैक्स उत्पादन के बजाय उपभोग पर लगता है, यानी कंजप्शन पर लगता है। GST सिस्टम में टैक्स की वसूली तब होगी जब किसी सामान या सेवा को बेचा जाता है। वस्तु या सेवा की अंतिम कीमत में उस पर निर्धारित GST टैक्स भी शामिल होता है। वस्तु या सेवा की सप्लाई देने वाला यानी सेलर इसे कंज्यूमर से वसूलता है और बाद में इसे सरकार के खाते में जमा कर देता है। कुल मिलाकर अब GST की वसूली की जिम्मेदारी सामान या सर्विस देने वाले पर होती है और किसी भी वस्तु या सेवा के साथ जितनी बार खरीद बिक्री की प्रक्रिया होगी हर बार GST चुकाना होगा। इसके अलावा किसी वस्तु के उत्पादन से लेकर अंतिम उपभोक्ता के हाथों में पहुंचने तक कई बार खरीदे बेचे जाने की प्रक्रिया होती है और अब GST सिस्टम में हर खरीद बिक्री पर टैक्स चुकाना पड़ता है। आप सोचेंगे कि ऐसा होगा तो प्रोडक्ट अंतिम उपभोक्ता या कंज्यूमर तक पहुंचने तक बहुत महंगा हो जाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है क्योंकि इसमें इनपुट क्रेडिट सिस्टम लागू होता है। इस सिस्टम में आखिरी स्टेज पर टैक्स लगने से पहले जहां-जहां टैक्स जमा किया गया है उसको वापस पाने की भी व्यवस्था की गई है। अगर आप अंतिम या वास्तविक उपभोक्ता नहीं हैं और पहले किसी स्टेप्स में आपने GST जमा किया है तो उसके बदले आपको क्रेडिट्स मिलते हैं और इन क्रेडिट्स का इस्तेमाल आप सरकार को GST भुगतान के लिए कर सकते हैं। GST के पहले जो टैक्स व्यवस्था लागू थी उसमें न सिर्फ एक वस्तु पर कई अलग-अलग टैक्स लगते थे, बल्कि कई मामलों में टैक्स के ऊपर टैक्स भी लग जाते थे। ऐसा इसलिए होता था क्योंकि बहुत सी वस्तुएं दो या दो से अधिक तरह की कैटेगरीज में आ जाती थी। अब ये दिक्कत खत्म हो गई है क्योंकि अब GST अंतिम रूप से कंज्यूमर को ही अदा करना पड़ता है। बीच में अगर किसी को GST चुकाना पड़ा है तो उसका पैसा टैक्स क्रेडिट सिस्टम से एडजस्ट हो जाता है। इसके अलावा GST सिस्टम में सारे सौदों की जानकारी ऑनलाइन अपडेट रखनी होती है। हर सौदे की रसीद सप्लाई लेने वाले और सप्लाई देने वाले दोनों के पास रहेगी। दोनों अपनी अपनी रसीदों की मदद से टैक्स क्रेडिट पा सकेंगे। सौदों का मिलान ना हुआ तो ऑनलाइन ही गड़बड़ी पकड़ में आ जाएगी और हर स्टेज पर GST जमा होने की जिम्मेदारी ऊपर वाले कारोबारी की होने से टैक्स भुगतान की चेन कभी नहीं टूटेगी, क्योंकि कोई भी कारोबारी अपने क्रेडिट का नुकसान नहीं करना चाहेगा। और अब 1 अक्टूबर 2023 से सभी ऐसे कारोबारियों के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स रसीदें यानी ई इनवॉइसिंग जारी करना कंपलसरी हो जाएगा, अनिवार्य कर दिया गया है, जिनका सालाना टर्नओवर 10 करोड़ रुपए है।
टैक्स सिस्टम में पारदर्शिता बढ़ाने और टैक्स चोरी रोकने के मकसद से ई इनवॉइसिंग व्यवस्था लागू की जा रही है। खासकर इसमें फर्जी बिल बनाकर इनपुट टैक्स क्रेडिट लेने वालों पर लगाम कसी जाएगी। एक मई 2023 से ही ई इनवॉइसिंग को लेकर नया नियम लागू हो गया, जिसमें अब 100 करोड़ रुपए और उससे अधिक टर्नओवर वाले कारोबारियों को सात दिन के भीतर अपना इलेक्ट्रॉनिक्स चालान आईआरपी यानी इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर अपलोड करना होगा। अगर आईआरपी पर चालान अपलोड नहीं किए गए हैं तो वो कारोबारी GST भुगतान के बदले में मिलने वाले इनपुट टैक्स क्रेडिट का लाभ नहीं उठा सकेंगे। उदाहरण के लिए अगर किसी चालान की तारीख 1 जून 2023 है तो उसे 8 जून 2023 के बाद रिपोर्ट नहीं किया जा सकेगा। चालान पंजीकरण पोर्टल का ऑटो वेरिफिकेशन सिस्टम जो है वो किसी भी चालान को सात दिन बाद रिपोर्ट करने से अपने आप रोक देगा और ये प्रतिबंध सिर्फ चालान वाले सौदों पर लागू हुआ है। डेबिट नोट्स या क्रेडिट नोट्स की रिपोर्टिंग पर इस टाइप की कोई लिमिट लागू नहीं है। GST के रेट में किसी तरह के बदलाव के लिए GST परिषद बनाई गई है, जिसकी अध्यक्ष खुद केंद्रीय वित्त मंत्री हैं। इसके अलावा सभी राज्यों के वित्त मंत्री भी इसके सदस्य होते हैं। GST काउंसिल के किसी भी फैसले पर केंद्र के पास एक तिहाई वोट की शक्ति है और दो तिहाई शक्ति राज्य सरकारों के पास है। हर राज्य को बराबर वोटिंग पावर दी गई है। परिषद के किसी भी फैसले की मंजूरी मिलने के लिए उसे काउंसिल के तीन चौथाई वोटर्स की जरूरत होती है। अब बात आती है कि यह GST सिस्टम सबके लिए कैसे फायदेमंद है। GST सिस्टम लागू होने से टैक्स सिस्टम में पारदर्शिता और जवाबदेही जो है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो बढ़ गई है। इसमें एक तरफ सरकार को सुविधा हो गई है, वहीं दूसरी तरफ कारोबारियों और उपभोक्ताओं के लिए भी ये फायदेमंद है। आम आदमी के लिए फायदेमंद है क्योंकि वस्तुओं पर अलग-अलग प्रकार के टैक्सेस जो थे उनसे छुटकारा मिल गया है। टैक्स के ऊपर टैक्स खत्म होने से जो वस्तुएं थी उनकी लागत में अनावश्यक बढ़ोतरी नहीं हो पाती, जिसके कारण जो कंज्यूमर है उन तक पहुंचते पहुंचते उस वस्तु की कीमत जो है वो नॉर्मल रहती है, महंगी नहीं होती। जीवन के लिए ज़्यादा ज़रूरी चीज़ों पर टैक्स के रेट्स कम रखे गए हैं ताकि सामान्य लोगों के ज़्यादा काम आने वाली चीज़ें सस्ते में मिल सकें, ताकि गरीब या कम आमदनी वाले लोगों को राहत मिले। कारोबार का ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा GST के दायरे में आ जाने से सरकार की आमदनी बढ़ गई है, जिससे शिक्षा और स्वास्थ्य परिवहन जैसी आम लोगों की सुविधाओं में सुधार किया जा सकता है। अब बात आती है कि GST से बिजनेसमैन को क्या फायदा होगा। हर राज्य में टैक्सेस का अलग-अलग स्ट्रक्चर होने के कारण इसे समझना बेहद मुश्किल था, जो पुराना सिस्टम था उसमें। इसके अलावा तरह-तरह की चुंगियां अलग से बोझ बढ़ाती थी। टैक्स अधिकारी और कर्मचारी भी नियमों की पेचीदगी का गलत फायदा उठाते थे। GST के कारण कारोबारियों को इन झंझटों से मुक्ति मिल गई है कुछ हद तक। GST सिस्टम में कारोबारी संबंधी सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो ऑनलाइन होते हैं और किसी तरह की गलती होने पर, डॉक्यूमेंट्स खो जाने पर उसे ऑनलाइन ही सुधारने की व्यवस्था भी है, जिसके कारण अब कारोबारियों को बेमतलब सरकारी दफ्तरों के चक्कर नहीं काटने पड़ते। लघु उद्योगों और उद्यमियों को बढ़ावा देने के लिए केंद्र व राज्य सरकारें रियायतें देती रहती हैं, जिसका फायदा बड़े कारोबारी अपने बड़े बिजनेस को ही कई छोटे-छोटे हिस्सों में दिखाकर उठाते थे। अब GST सिस्टम में इसकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ये सिस्टम खत्म कर दिया गया है। दोस्तों, ये थी GST से रिलेटेड वो जानकारी जो शायद आपका सीए भी आपको नहीं बताएगा। अगले वीडियो में हम बात करेंगे GST के कारण कौन-कौन से टैक्स जो हैं वो खत्म हो गए हैं, कितने तरह से GST की वसूली होती है और उसके रेट्स या परसेंटेज क्या है, किन किन व्यापारियों या बिजनेसमैन के लिए GST registration जरूरी है और कितने प्रकार की GST रिटर्न्स होती हैं और वो कैसे भरी जाती हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके कमेंट करके बताइए वीडियो कैसी लगी। आपका कोई क्वेश्चन है तो वो भी नीचे कमेंट्स में लिख दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।